Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Mission SSC 2023 में आप सभी का स्वागत करता हूं। GK GS की लाइव क्लास में आप सबका स्वागत है और आप सभी दोस्तों के सामने आज पेपर नंबर टू लेकर आया हूं और हो जाइए आप सभी लोग तैयार चुनौती के लिए, जो चुनौती एग्जाम के रूप में आपके सामने खड़ी है और आप सभी लोगों को क्या करना है, उसे पार करना है और धुआंधार तरीके से, धमाकेदार तरीके से हम लोग उसे पार भी करेंगे, आप सबको पता है। और शानदार तरीके से ताबड़तोड़ बैटिंग के द्वारा हम लोग क्या करने वाले हैं, उसको हम लोग करने वाले हैं रेडी होके फेस और निश्चित रूप से हम लोग सफलता प्राप्त करने वाले हैं। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग रिस्पांस दे रहे हैं। सरोज जी, अमृता जी, पुष्पंजन जी और सभी बच्चों को बहुत बहुत नमस्कार, गुड इवनिंग। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छी आपकी तैयारी भी चल रही होगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। शिवश्री जी, राहुल जी भी जुड़ चुके हैं, निधि जी जुड़ चुकी हैं। बहुत बढ़िया दोस्तों, आप सभी का स्वागत है सेशन में। और एक बार सेशन को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, तृप्ति जी गुड इवनिंग बेटा। चलिए आप सभी लोगों को क्या करना है, GS by Ashutosh sir Telegram group है, इससे आप लोग को जुड़ जाना है और यहां पर आपको पीडीएफ मिल जाती है क्लास के तुरंत बाद, मैं शेयर कर देता हूं। डिस्कशन और डाउट सेशन आपको मिल सकता, डाउट सॉल्विंग मिल जाएगा आपको सीधे मेरे के द्वारा, डायरेक्ट इंटरेक्शन आप मेरे से कर सकते हैं और ये सारी फैसिलिटीज आपको यहाँ पर मिलेंगी। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बताना है कि saffron is obtained from which among the following parts of the plant. आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टिग्मा, एंथर, स्टामिन और पॉलन आपके ऑप्शन। आप सभी लोग बताइएगा यहाँ पर राइट आंसर क्या है दोस्तों, सबका आंसर आना चाहिए। चलिए सभी दोस्त लोग बता दें what is the right answer here. समय हो गया है शुरू दोस्तों और सबको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। फटाफट तरीके से आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आंसर सभी दोस्तों का आना यहां पर शुरू हो जाना चाहिए। ठीक है, वेरी गुड बेटा। Akash ji good evening, Manvendra PS ji good evening, Pooja ji good evening, Tripti ji good evening, Shivashree ji good evening बेटा, बहुत बढ़िया। आज सभी बच्चे लोग जुड़ चुके हैं, आप सभी का स्वागत है। अक्षिता जी, अमृता जी, मानवेंद्र जी, शिवश्री जी, निधि जी, राहुल जी, आकाश जी, तृप्ति जी, पुष्पंजन जी, सबने आंसर करना शुरू कर दिया है और it is none other than stigma या ए, यही आंसर आप लोगों का आ रहा है। ये बहुत अच्छी बात है, अनस जी भी जुड़ चुके हैं और यहाँ पर एकदम सही उत्तर आपका क्या है, स्टिग्मा या वर्तिकाग्र है। और सभी दोस्तों ने शानदार तरीके से, धमाकेदार तरीके से गेंद को बाउंड्री लाइन के, बाउंड्री लाइन के पास पहुंचाया है। बहुत बढ़िया आंसर। और गौरव टेकीफाई जी जुड़ चुके हैं बेटा और सभी दोस्तों लोगों का स्वागत है। यहाँ पर किन किन बच्चों ने कमेंट बॉक्स में आंसर दिया था? आकाश जी ने, अमृता जी ने, शोभी सिंह जी ने, बहुत बढ़िया, राहुल जी ने, संजना कुमारी जी ने, मोहम्मद अनस जी ने और सौमिक नंदी जी ने आंसर किया है। ठीक, दीक्षा कुमारी जी ने और सुरभि सिन्हा जी ने और किट्टू राणा जी ने आंसर किया। आप सभी दोस्त लोग बधाई के पात्र हैं जिन्होंने क्या किया है, इसका आंसर किया है लाइव क्लास में। क्लियर है? ध्यान रखिएगा, कमेंट बॉक्स में सबको आंसर करना है होमवर्क क्वेश्चन का, ताकि आप सबके नाम यहाँ पर शो हो सके। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया तरीके से आप सभी लोग जुड़ रहे हैं। स्वागत है आप सभी दोस्तों का। अंकित जी नमस्कार बेटा, अनस जी नमस्कार, गौरव जी नमस्कार, हिमांशु जी नमस्कार बेटा। सेशन में जो बच्चे नए हैं एक बार क्या करेंगे, एक बार सभी दोस्त लोग क्या करेंगे, सेशन को बेटा एक बार लाइक कर दीजिए, लिंक को कॉपी करके एक बार सभी दोस्तों लिंक को कॉपी कीजिए और एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए और उनको सबको सेशन में जोड़िए, क्योंकि GK GS का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन है दोस्तों। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है जो अभी तक तो सब्सक्राइब करिए और डेली रात में आठ बजे GK GS की शानदार क्लास में जुड़िए और जीएस को अपनी स्ट्रेंथ बनाइए। और यह सेशन आपके लिए लाइफ चेंजिंग है दोस्तों, मैं बार बार कहता हूं। क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। पहला क्वेश्चन आज के सेशन का ये रहा आपके सामने। आपको बताना है प्रसिद्ध संगीतकार ए आर रहमान ने निम्नलिखित में से किस गीत के लिए बावनवां ग्रैमी पुरस्कार जीता था? आप सभी दोस्तों को बताना है बावनवां ग्रैमी पुरस्कार जीता था किसने, बताइए। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं रूबरू, वंदे मातरम, जय हो और दिल्ली सिक्स आपके ऑप्शन है। और 2021 का क्वेश्चन है दोस्तों ये ssc chsl बावनवां ग्रैमी पुरस्कार आपका क्वेश्चन है और आपको बताना है यहाँ पर राइट आंसर क्या हुआ। चलिए सभी दोस्तों के आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। बहुत ही बढ़िया पार्टिसिपेशन दोस्तों आपकी तरफ से हो रहा है। और ए आर रहमान जो है भारतीय सिनेमा के बहुत बढ़िया म्यूजिक डायरेक्टर, बहुत बढ़िया कंपोजर हैं और आप सबको पता होगा इनका गीत जो है बहुत ही प्रसिद्ध भी है दोस्तों। क्लियर? बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं। अक्षता जी ने जय हो लिख दिया, वेरी गुड। कार्तिक जी जुड़ चुके हैं, आकाश जी, प्रहलाद जी, राहुल जी, मानवेंद्र जी, शिवश्री जी, निधि जी, अमृता जी, वेरी गुड बेटा, अंकिता जी, दीक्षा जी, अनस जी, बहुत ही बेहतरीन आंसर दोस्तों की तरफ से आ रहा है। शानदार तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक्सीलेंट आंसर दोस्तों आप सबकी तरफ से। और यहाँ पर सभी लोगों ने क्या लिखा है, एक ही आंसर लिखा है, वो क्या है, वो जय हो है दोस्तों। आप लोगों ने आंसर क्या किया है, जय हो आंसर किया है। और किस मूवी का सॉन्ग था दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आप सभी लोगों को बताना है किस मूवी का सॉन्ग था ये, आपको बताना है। और कमेंट बॉक्स में आंसर करिए और बताइए कि किस मूवी का सॉन्ग था जय हो, जिसके लिए क्या मिला है, जिसके लिए बावनवां ग्रैमी पुरस्कार दिया गया था ए आर रहमान को। सभी बच्चे लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं वेट कर रहा हूं दोस्तों आपके आंसर का। सभी दोस्तों को बताना है what was the movie name. आप सभी के आंसर यहां पर आने चाहिए। बहुत बढ़िया पार्टिसिपेशन सभी दोस्तों की तरफ से हो रहा है, शानदार तरीके से दोस्तों आप लोग आंसर कर रहे हैं। I want the movie name, सभी दोस्त लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है। चलिए दोस्तों बहुत बढ़िया पार्टिसिपेशन आप सबकी तरफ से। तो यहाँ पर सी आंसर आ रहा है, तृप्ति जी ने सी लिख दिया है, वेरी गुड बेटा। जय हो तो आप लोग बता ही रहे हैं बेटा, लेकिन यहाँ पर नाम बताना है, मैंने पूछा मूवी का नाम क्या था, ठीक है। सभी दोस्तों बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में आंसर करके, ठीक है, जरूर बताइए। और ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए।
हिमांशु जी बिल्कुल नोटबुक में उतारने की जरूरत है तो आप उतार सकते हैं, जो प्रश्न गलत हो रहा है उसको नोट करिएगा केवल, लेकिन इसका पीडीएफ बेटा आपको मिल जाएगा इस पूरे सेशन का, और पीडीएफ दोस्तों आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप, आप लोग को ज्वाइन कर लेना है, GS by Ashutosh sir. Telegram group कौन सा ज्वाइन करना है? GS by Ashutosh sir. Telegram पे सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा जीएस बाय आशुतोष सर, उस पर आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। क्लियर होगी बात दोस्तों, बहुत बढ़िया आंसर। और देखिए मूवी का नाम दोस्तों आप सभी लोगों ने क्या किया, आंसर करना शुरू कर दिया है, स्लमडॉग मिलेनियर आप लोग बोल रहे हैं, स्लमडॉग मिलेनियर बोल रहे हैं। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, शानदार तरीके से आप सभी दोस्तों ने आंसर किया है, वेरी गुड। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी तरफ से ये रहा, आपको बताना है दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा। सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी से क्या हो सकता है, आपको बताना है। ठीक है, वित्तीय अनुशासन की कमी से क्या हो सकता है? पहला आपका ऑप्शन है अतिरिक्त व्यय और दूसरा है मुद्रास्फीति। ठीक है, तो सभी लोग दोस्त लोग बताएंगे राइट आंसर यहां पर क्या है। ठीक है, आपके ऑप्शन क्या है दोस्तों, देखिए only B, only A, A और बी और नाइदर ए और नॉर बी। और ये भी क्वेश्चन आपका 26 मई 2022 का क्वेश्चन है, आप सभी लोगों को बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। आपका समय हो गया शुरू दोस्तों, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है। सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी से क्या हो सकता है, आपको बताना है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यहां पर सभी दोस्तों ने क्या किया, आंसर करना शुरू कर दिया है। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। पुष्परंजन जी बेटा पढ़ाई से रिलेटेड टॉक्स ही करिए तो बेहतर है बेटा, मैं आप नाम नहीं लूंगा, टू द पॉइंट डिस्कशन करिए, पढ़ाई से रिलेटेड कोई और चीज यहाँ पे डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है। अदर प्लेटफॉर्म्स हैं आपके पास, आप उस पर कर सकते हैं, यहाँ पर केवल पढ़ाई ओरिएंटेड डिस्कशन ही करिए। ठीक है, आंसर आने शुरू हो गए हैं। अक्षिता जी वेरी गुड बेटा, मानवेंद्र जी, निधि जी, प्रहलाद जी, सरोज जी, शिवश्री जी, अनस जी, रामानुज जी, तृप्ति जी, कार्तिक जी, हिमांशु जी, राहुल जी, दीक्षा जी, पुष्पंजन जी, सभी दोस्तों ने यहाँ पर आंसर कर दिया है। और यहाँ पर आंसर क्या है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों आंसर आ रहा है सी। सी आपका आंसर है, ए और बी इसका क्या होगा दोस्तों, विकल्प होगा। इसका विकल्प क्या होगा, ए और बी दोस्तों आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी से क्या हो सकता है, तो आपको पता होना चाहिए A and B is the answer. और सरकार द्वारा वित्तीय अनुशासन की कमी से आपका अतिव्यय, अतिव्यय भी हो सकता है, एक्सेस एक्सपेंडिचर भी हो सकता है, और मुद्रास्फीति भी बढ़ेगी। अगर एक्सेस एक्सपेंडिचर होगा तो क्या होगा, मुद्रास्फीति भी आपकी बढ़ेगी, तो दोनों रिलेटेड भी है। क्लियर होगी बात, समझ में आ रही बात दोस्तों? और सबने यहाँ पर क्या किया है, ज्यादातर बच्चों ने सी आंसर किया है और बहुत अच्छा तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं। क्लियर होगी बात दोस्तों, सबको समझ में आ रही बात? एक बार दोस्तों क्या करना है, सेशन को आप सभी लोगों को लाइक कर देना है और एक बार लिंक को कॉपी करके शेयर कर दीजिए दोस्तों। और 40 प्लस का टारगेट है दोस्तों आज का, 40 प्लस तक बच्चों को इस सेशन को पहुंचाना है दोस्तों। एक बार शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों जिन्होंने नहीं किया है।
ठीक, चलिए बहुत बढ़िया, अनुभव पांडे जी जुड़ चुके हैं, सी लिख रहे हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन कब शुरू किया गया? When was the national hydrogen mission launched? आपके ऑप्शन है दोस्तों 1 जनवरी 2022, 2 अक्टूबर 2020, 15 अगस्त 2021 और 26 जनवरी 2019 आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे और बता देंगे राइट आंसर क्या है। नेशनल हाइड्रोजन मिशन कब आपका शुरू किया गया, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। बताएं सभी दोस्त लोग क्या आंसर होगा। I want answer from everyone और सबके आंसर आने चाहिए। और समय भी हो गया है शुरू, डेट्स आपके सामने हैं, आंसर सबका आना चाहिए। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं और फैंटास्टिक तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वेरी गुड, चार्लिन जी जुड़ चुके हैं, सरोज जी, हिमांशु जी ने आंसर किया, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। अमृता जी, शुभश्री जी, शानदार तरीके से पार्टिसिपेशन हो रहा है। एक बार सेशन को शेयर करना है दोस्तों सभी को जल्दी से। चलिए देख लेते हैं दोस्तों क्या इसका आंसर होगा। तो राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन आप सभी के लिए बता दूं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 1 जनवरी 2022 कार्तिक जी लिख रहे हैं, मानवेंद्र जी ने ए लिखा है, अनस जी ने ए लिखा है, रामानुज जी ने लिखा है ए, अक्षिता जी ने 1 जनवरी लिखा है, वेरी गुड। पूजा जी ने ए लिखा है, तृप्ति जी 15 अगस्त 2021 लिख रही हैं, हिमांशु जी, आकाश जी, सभी दोस्तों ने आंसर करना शुरू कर दिया है। और यहां पर दोस्तों आंसर है 15 अगस्त 2021, 15 अगस्त 2021 is the right answer. Note कर लीजिए, 15 अगस्त 2021 को राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन शुरू किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। क्लियर हो रही बात दोस्तों, सबको समझ में आ रहा है? ठीक, चलिए अब एक बात और दोस्तों, राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन शुरू क्यों किया गया दोस्तों? तो गैर परंपरागत, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों का दोहन करने के लिए, दोहन करने के लिए क्या किया गया? राष्ट्रीय hydrogen mission, national hydrogen mission आपका स्टार्ट किया गया, जिसमें हाइड्रोजन को ऊर्जा के स्रोत के रूप में इस्तेमाल करने पर जोर दिया गया। क्लियर होगी बात दोस्तों? सब लोग ध्यान रखिएगा, ssc chsl का सीधा क्वेश्चन है दोस्तों, आपके सामने लिखा हुआ है। अब आप ये नहीं कह सकते कि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा सर, बहुत टफ क्वेश्चन है, आ चुका है और ऐसा ही आता है। ठीक, देख रहे हैं आप सभी लोग, बहुत बढ़िया। कार्तिक जी कह रहे हैं जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर ये हैं एम एस धोनी है। देख लिया बेटा मैंने आपका आंसर, बहुत अच्छी बात है, आपको पता है। शुभ लक्ष्मी जी जुड़ चुकी हैं यहाँ पर, बहुत बढ़िया तरीके से सभी लोग आंसर कर रहे हैं। बताइएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका ये रहा, बताइए, पंडित भवानी शंकर इस A player of which of the following. आपको बताना है पंडित भवानी शंकर किसके खिलाड़ी हैं। आपके ऑप्शन आने चाहिए, तो पखावज, तानपुरा, ढोलक और तबला आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे और बताएंगे यहाँ पर राइट आंसर क्या है। बहुत बढ़िया, शुभी सिंह जी जुड़ चुकी हैं, गुड इवनिंग बेटा। सेशन में लेकिन बेटा आप लोग लेट जुड़ रहे हैं और लेट जुड़ने के साथ साथ दोस्तों आप लोग क्या कर रहे हैं, एक बार आप लोग क्या कर रहे हैं, एक बार दोस्तों लाइक करना बन, बनता है सेशन को और लिंक को एक बार कॉपी करिए, सभी दोस्त लोग एक बार शेयर कर दीजिए। और आज का टारगेट दोस्तों 40 प्लस का है, 40 प्लस बच्चों तक यह सेशन आप पहुंचा सकते हैं एक लाइक और एक शेयर से मात्र केवल, ठीक है, इतना तो बनता है। बहुत बेहतरीन तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप लोग। और गुड इवनिंग बेटा सभी बच्चों को जो लोग अभी ज्वाइन किए हैं, लेकिन सेशन में प्रयास ये किया करिए कि 8 बजे ज्वाइन करिए, ठीक है। चलिए, तो पखावज कार्तिक जी लिख रहे हैं, हिमांशु जी ने सी लिखा है, चार्लिन जी ने बी लिखा है, राहुल जी ने ए लिखा है, वेरी गुड। आकाश जी ने ए लिखा है बेटा, अमृता जी ने ए लिखा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। निधि जी ने यहाँ पर ए लिखा है, अनस जी पखावज लिख रहे हैं, पूजा जी ने सी लिखा है और यह हिमांशु जी कह रहे हैं सर सी पे लॉक करिए, सी पर लॉक करिए। दीक्षा जी ने कहा है, कहा है कि सर ए आंसर होगा, तो यहाँ पर ए और सी में क्या है, डिवीजन ऑफ वोट है दोस्तों, मतों का विभाजन हो गया है। अब देखते हैं दोस्तों राइट आंसर क्या होगा। तो तृप्ति जी ने फिर से यहाँ पर पखावज और शुभी जी ने ए लिख दिया है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों आंसर कर रहे हैं आप सभी लोग और पखावज आपका क्या है, एकदम राइट आंसर है। और यहां पर दोस्तों आपको बोनस अंक प्राप्त होते हैं, एक क्वेश्चन का सही आंसर फिर से आप लोगों ने कर दिया है। नहीं, ढोलक इज नॉट द आंसर बेटा, ढोलक is not the answer. A to L G जुड़ चुके हैं, वो भी ए लिख रहे हैं। पखावज ही एकदम राइट आंसर है, याद कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट। अब जितने बच्चे नए हैं उनको बता दूं, डेली हम लोग 8 बजे जुड़ते हैं दोस्तों GK GS की शानदार क्लास में। और आपको क्या करना होता है इसमें, इसमें 8 पीएम पे हम लोग जुड़ते हैं और हम लोग क्या करते हैं, अपने धमाकेदार सेशन के माध्यम से डेली 25 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जिसमें current affairs के क्वेश्चन भी रहते हैं। और आपको क्या करना है, डेली जो प्रश्न आपको नहीं आ रहा है उसको नोट कर लेना अपनी नोटबुक में। और हम लोग क्या करेंगे, प्रश्नों के माध्यम से ही अपने कंसेप्ट को बढ़ाते हैं और इसे हम लोगों ने रिवर्स इंजीनियरिंग का नाम दिया है, ठीक है। बहुत बढ़िया आंसर, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक 281 एंड बियॉन्ड है? आप सभी दोस्तों को बताना है दोस्तों, किस क्रिकेट, किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक 281 एंड बियॉन्ड है? तो आपके ऑप्शन है अनिल कुंबले, जवागल श्रीनाथ, वीरेंद्र सहवाग और वीवीएस लक्ष्मण आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे और बताएंगे राइट आंसर क्या है। आपका समय हो गया है शुरू। चलिए जल्दी से आंसर करिए और बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। सभी दोस्त लोग बताएंगे बेटा। चलिए।
कार्तिक जी ब्रांड एम्बेसडर ही केवल यहाँ पे कमेंट नहीं करना है, यहाँ पे सेशन में है तो सेशन का आंसर दीजिए, और जो भी नॉलेज आपके पास है, आप जो पढ़ रहे हैं उसको आप अपने तक रखिए, अपनी नोटबुक में नोट करिए, यहाँ पोस्ट करने की आवश्यकता नहीं है बेटा, ठीक है। सेशन आपका जैसा चल रहा है, लाइव क्विज है, वैसा हम लोग यहाँ पर कंडक्ट करते हैं, ठीक है। चलिए वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर यहाँ पर दीक्षा जी ने, शुभी जी ने, नदीम जी ने, अनस जी ने, हिमांशु नेगी, हिमांशु नेगी जी ने बहुत बढ़िया आंसर किया है। कार्तिक जी ने लिखा है VVS Laxman, very good. Anas ji ने भी यहाँ पे डी आंसर किया है। बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आपके आंसर आ रहे हैं। एक बार सभी बच्चों का आंसर यहाँ पर आना चाहिए और आंसर यहाँ पर आपका क्या है, वीवीएस लक्ष्मण आपका आ रहा है। अब देखिए आपको एक चीज मैं बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो बुक का नाम है वो है 281 and beyond. 281 and beyond book का नाम है, तो उसका नाम दोस्तों क्या है, 281 की पारी खेली गई थी, 281 की पारी खेली गई थी ईडन गार्डन्स में, ईडन गार्डन्स में याद रखिएगा। और किसने खेली थी दोस्तों, तो वीवीएस लक्ष्मण ने खेली थी, वीवीएस लक्ष्मण ने खेली थी। और याद रखिएगा दोस्तों, इसी पारी के नाम पर, इसी पारी के नाम पर दोस्तों ये बहुत ही प्रसिद्ध पारी थी दोस्तों आपके लिए, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसी पारी के आधार पर दोस्तों इनकी आत्मकथा का शीर्षक क्या है, 281 एंड बियॉन्ड है, याद रखिएगा। और 2001 में ईडन गार्डन्स में इन्होंने क्या एकदम बेहतरीन पारी खेली थी जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है, याद रखिएगा दोस्तों। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है एग्जाम में आने लायक, और बुक्स एंड ऑथर का क्वेश्चन आता ही आता है दोस्तों। एक लाइक और एक शेयर बनता है। एक बार जबरदस्त तरीके से दोस्तों आप लोग क्या कर दीजिए, शेयर कर दीजिए लिंक को कॉपी करके, और ये सेशन मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचना चाहिए बेटा, ये इस सेशन को की विशेषता है, ठीक है। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर और शानदार तरीके से दोस्तों आप लोग आंसर कर रहे हैं, बेहतरीन पार्टिसिपेशन आपकी तरफ से हो रहा है, वेरी गुड बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। नीचे दी गई तस्वीर में, नीचे दी गई तस्वीर में दिखाए गए पारंपरिक भारतीय खेल का नाम क्या है, आपको बताना है, ठीक है। सभी दोस्तों को बताना है पारंपरिक भारतीय खेल का नाम क्या है। ये तस्वीर है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और ये प्रश्न भी आपका देखिए 2022 का मई का क्वेश्चन है। चौपड़, गिल्ली डंडा, मलखम्ब और खो खो आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे बेटा, और समय आपका शुरू हो गया है। बहुत ही बढ़िया तरीके से आंसर आने चाहिए सभी दोस्तों के। और एक बार सेशन को दोस्तों लाइक शेयर करना जरूर बनता है, जो बच्चे नए हैं जरूर कर दें एक बार। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन पे ऑल दबाएंगे ताकि डेली 8 बजे दोस्तों क्लास का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो और आप सभी लोग इस शानदार शानदार क्लास में दोस्तों जुड़ सके। और देख लेते हैं यहाँ पर राइट आंसर क्या आ रहा है दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन पार्टिसिपेशन, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप दोस्तों की तरफ से हो रहा है। और यहाँ पर दोस्तों शानदार तरीके से दोस्तों आंसर आने शुरू हो गए। फैंटास्टिक पार्टिसिपेशन आप दोस्तों की तरफ से। अब ये इमेज ही देख रहे होंगे तो इस इमेज में दोस्तों एक चीज आपको दिख रही है, वो कॉमन है। वो कौन सी चीज है जो कॉमन है? इस इमेज में आपको एक चीज दिख रही है जो आपको ध्यान रखना है। ये देखिए, एक पोल की भांति ये लोग खड़े हैं, एक खंबे की भांति ये लोग खड़े हैं।
अब एक खंबे की भांति ये लोग खड़े हैं तो इसे हम क्या कहेंगे? आप ऑप्शन को देखिए थोड़ा सा, ऑप्शन को जब आप देखेंगे तो यहां पर क्या है, मलखम में आपका क्या है, खंभा जो है या पोल जो है इसका शाब्दिक अर्थ होता है, पोल या खंबा इसका शाब्दिक अर्थ होता है। और यहां पर इमेज आप देख रहे हैं, यहां पर दोस्तों ये इमेज क्या दिखा रही है, एक पोल की भांति ये लोग खड़े हुए हैं। तो इस खेल का नाम क्या होगा दोस्तों, आप सभी लोग बताइए। इस खेल का नाम जो है नन अदर देन मलखंब आपका आंसर होगा। याद कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बहुत बढ़िया तरीके से आप दोस्तों ने आंसर किया, वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया आंसर। और सभी दोस्तों ने शानदार तरीके से दोस्तों यहाँ पे ताबड़तोड़ बैटिंग की है और गेंद को बाउंड्री लाइन के पार पहुंचाया है और छह अंक अर्जित किए हैं। वेरी गुड बेटा। काजल जी अभी जुड़े हैं बेटा, कोई बात नहीं, सेशन को बेटा अभी लेकर जुड़े हैं तो एक बार लाइक और शेयर करना बनता है। काजल जी, शुभ्रकांति जी जरूर से कर दीजिए दोस्तों, और अपने सभी दोस्तों को जोड़ लीजिए इस सेशन में। और हमारा जो टारगेट है 40 प्लस का आज वो पूरा होना चाहिए आप सभी लोगों के प्रयास। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं आगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों ये, और सभी लोगों ने 100 अंक अर्जित किए हैं, यहाँ पर 100% अंक अर्जित किए हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने ये रहा, निम्नलिखित में से सबसे पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है दोस्तों, आपको बताना है। Which of the following is the oldest high court, आपको बताना है। आपके ऑप्शन है Karnataka high court, Calcutta high court, Allahabad high court और दिल्ली हाई कोर्ट आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्तों को आना चाहिए, कोई भी बच्चा सेशन में ऐसा ना हो जिसने आंसर नहीं किया है, तो जल्दी से आंसर कर दीजिए, बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। आपका समय हो गया शुरू दोस्तों, आंसर आने शुरू हो जाना चाहिए और बेहतरीन तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। What should be the right answer? Timer चल रहा है एक तरफ, एक तरफ आपके ऑप्शन है, जल्दी से चूज करिए। जो सेकंड टाइम आपको दिया गया है 20 सेकंड का, उसमें प्रश्न को बढ़िया से पढ़ना है, अच्छे से ऑप्शंस को एनालाइज करना है और उसके बाद चूज करना है कि राइट आंसर यहां पर क्या होगा। तो यही दोस्तों क्या है, ये हम लोग पढ़ नहीं रहे केवल यहां पर, हम लोग यहां पर यह प्रैक्टिस कर रहे हैं कि एग्जाम में कैसे हम लोग को प्रश्न पत्र सॉल्व करना है। समझ में आ रही बात दोस्तों? क्लियर हो रही ना बात दोस्तों? ठीक है, तो यहां पर शानदार तरीके से दोस्तों पार्टिसिपेट किया आप लोगों ने, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे तरीके से। कैलकाटा हाई कोर्ट या बी और सी आपका ऑप्शन आ रहा है, या तो बी दोस्तों आंसर आ रहा है कैलकाटा हाई कोर्ट, और या तो कुछ बच्चे इलाहाबाद हाई कोर्ट भी लिख रहे हैं। वेरी गुड बेटा, लेकिन यहां पर राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? यहां पर राइट आंसर आपका है अठारह में कैलकाटा हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी सबसे पहले। याद कर लीजिए दोस्तों, it is very very important आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, नोट कर लेना है, याद कर लेना है, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट है दोस्तों। शानदार तरीके से दोस्तों आप लोगों के आंसर आ रहे हैं, बेहतरीन पार्टिसिपेशन दोस्तों की तरफ से हुआ है। वेरी गुड बेटा, एक्सीलेंट पार्टिसिपेशन सभी दोस्तों की तरफ से, बहुत बढ़िया, सुपर आंसर। बहुत सारे नए बच्चे भी जुड़े हैं बेटा, निकी त्रिपाठी जी, गौरव जी जुड़ चुके हैं, हिमांशु जी वेरी गुड बेटा, पूजा जी, प्रहलाद जी, काजल जी, तृप्ति जी, शुभी जी, सबने शानदार आंसर किया है और बेहतरीन तरीके से पार्टिसिपेट किया है सेशन में। वेरी गुड बेटा। जो बच्चे नए हैं बेटा आपको बता दूं, डेली आठ बजे आपको इस क्लास में जुड़ना है अगर जीके जीएस को आपको अपनी शानदार बनाना है। और यहां पर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, पूरे के पूरे टॉप 25 क्वेश्चन करते हैं और विद एक्सप्लेनेशन जो आपके 70 से 80 फैक्ट के बराबर होते हैं दोस्तों। इसीलिए बोल रहा हूं अगर जीके जीएस को अच्छा करना है तो आठ पीएम की क्लास को जरूर ज्वाइन करना है, एट पीएम वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब दोस्तों आपका याद रखना है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट भी दोस्तों आपका स्थापित हुआ था इसके जस्ट बाद 1866 में, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके एग्जाम के लिए। क्लियर हो रही बात? सेशन अगर पसंद आ रहा हो दोस्तों तो एक बार लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं जरूर से। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, मैत्य मैत्य राम रियांग जिनको सत्यराम भी कहते हैं, को किस लोक नृत्य में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। आपके ऑप्शन है होजागिरी, गुसादी, सत्रिया नृत्य और बिहू आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे बेटा और बता देंगे यहां पर राइट आंसर क्या। What is the right answer, kindly answer the question. सभी दोस्त लोग आंसर करेंगे और एक बार दोस्तों आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। बहुत ही बढ़िया तरीके से दोस्तों आपके आंसर आ रहे हैं और यहां पर शानदार तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और देखना होगा आप लोगों का उत्तर यहां पर क्या आ रहा है दोस्तों। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया आंसर। और अनस्टॉपेबल जी यहाँ पर अनस जी लिख रहे हैं ए आंसर होगा सर। प्रहलाद जी ने ए लिखा है, राहुल जी ने, काजल जी ने, वेरी गुड बेटा। शुभ्रकांति जी ने होजागिरी लिखा है, वेरी गुड शुभ्रकांति जी। और अक्षिता जी ने भी यहाँ पर होजागिरी लिखा है। सभी दोस्त लोग एक ही आंसर कर रहे हैं यहाँ पर होजागिरी, और कुछ बच्चों ने यहाँ पर डी भी लिख दिया। चार्लन जी कह रहे हैं सर यहाँ पर डी आंसर होगा, हिमांशु जी कह रहे हैं सर ए ही आंसर होगा। तो मेजोरिटी जो है वो ए के साथ है और कुछ बच्चों ने क्या लिखा है यहाँ पर, यहाँ पर ए आके बजाय डी आंसर भी लिखा है। तो देख लेते हैं यहाँ पर राइट आंसर क्या है। यहां पर देखना होगा राइट आंसर क्या रहा। नदीम जी सी लिख रहे हैं, शोभी जी ने डी लिखा है, दीक्षा जी ने ए लिखा है, पुष्पंजन जी ने ए लिखा है और नेगी जी यहां पर ए आंसर कर रहे हैं। तो right answer here is Hojagiri. Hojagiri दोस्तों यहां पर राइट आंसर है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ताबड़तोड़ आंसर दोस्तों आपके आ रहे हैं। और याद रखिएगा होजागिरी किस स्टेट से संबंधित है यह भी आपको पता होना चाहिए। होजागिरी किस स्टेट से संबंधित है यह भी आपको पता होना चाहिए। और आप सभी दोस्त लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। और ये त्रिपुरा से संबंधित है दोस्तों, याद रखिएगा। और होजागिरी सत्यराम जी को या मैत्यराम रियांग को होजागिरी में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, याद रखिएगा। और त्रिपुरा से संबंधित है, याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है। और यहां पर देखिए शुभ्रकांति जी ने एक्सप्लेनेशन लिख दिया है, बहुत अच्छी बात है। और ये डांस गुरु थे फोक डांस के, होजागिरी डांस इसे कहते हैं। और यहां पर संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इनको मिला है 2021 में, 1986 में और पद्मश्री 2021 में, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। और गौरव जी ने लिख दिया है सर त्रिपुरा आंसर होगा, शुभ्रकांति जी भी लिख रहे हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से दोस्तों आप लोगों ने आंसर किया, पार्टिसिपेशन एक्सीलेंट है दोस्तों आप लोगों का, बढ़िया, वेरी गुड।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला परंपरागत नृत्य कौन सा है जिसे थिएटर कला के रूप में नया रूप दिया गया है और देश और विदेश में व्यापक रूप से इसे प्रदर्शित किया गया है? आप सबको बताना है। बहुत सारे नृत्य हमारे ऐसे हैं जो बहुत प्रसिद्ध हैं, जिन्हें हम क्या करते हैं, जिन्हें हम विश्व स्तर पर भी क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं और प्रमोट करते हैं। आपके ऑप्शन है दोस्तों कुचिपुड़ी, मणिपुर, कथकली और भरतनाट्यम आपके ऑप्शन है। और ये भी प्रश्न दोस्तों देखिए क्या है आपका 2022 का क्वेश्चन है दोस्तों, 26 मई का। आंसर सभी दोस्तों को करना है जल्दी से और बता देना है राइट आंसर क्या होगा। सभी दोस्तों का आंसर आना चाहिए। Very very important it is आपके एग्जाम के लिए। समय हो गया शुरू दोस्तों, चलिए फटाफट बताइएगा यहाँ पर उत्तर क्या आ रहा है। आप सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए। बहुत ही बढ़िया आंसर आप सभी दोस्त लोग कर रहे हैं और आंसर करिए, बताइए राइट आंसर क्या है। चलिए वेरी गुड बेटा, पारंपरिक नृत्य के बारे में बात हो रही है और थिएटर कला के रूप में हम क्या करते हैं, नया रूप जिसे दिया गया है और हम क्या करते हैं व्यापक रूप से इन्हें हम क्या करते हैं, प्रमोट भी करते हैं। वेरी गुड बेटा, आंसर आने लगे हैं। चार्लिन जी ने, मानवन जी ने, वेरी गुड बेटा, काजल जी ने, तृप्ति जी ने, अनस जी ने, अमृता जी ने शानदार आंसर कर दिया है। वेरी गुड बेटा, राकेश प्रसाद जी जुड़ चुके हैं और डी आंसर लिख रहे हैं और नदीम, नदीम जी ने यहाँ पे डी लिखा है। आकाश जी कथकली कह रहे हैं और वेरिएबल आंसर्स आने शुरू हो गए हैं दोस्तों। क्यों? क्योंकि जो ऑप्शन है उसमें क्या है, कई सारे ऑप्शन जो है बहुत फेमस है और आंसर उसी हिसाब से वेरिएबल है। नदीम जी, आकाश जी, पुष्पंजन जी, काजल जी, हिमांशु जी और बहुत बढ़िया तरीके से शुभ जी ने भी आंसर कर दिया है। और देखना होगा दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या आ रहा है। तो right answer here is Bharatanatyam दोस्तों, भरतनाट्यम एकदम राइट आंसर है। बहुत ही बढ़िया तरीके से मेजोरिटी बच्चों ने क्या कहा है यहाँ पर, भरतनाट्यम का है। क्लियर हो गई बात दोस्तों? भरतनाट्यम किस राज्य से संबंधित है, सभी दोस्त लोग बताइए भरतनाट्यम किस राज्य से संबंधित है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और बता दीजिए। एक और क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम का है जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, भरतनाट्यम का स्टेट क्या है दोस्तों, फटाक से बता दीजिए आप सभी लोग। आपके ऑप्शन में दे रहा हूं आपको तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश। आंसर बताइए, तमिलनाडु होगा क्या होगा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, चार विकल्प मैंने दिए हैं। तमिल आपको आंसर बताना है भरतनाट्यम किस राज्य से संबंधित है, वेरी इंपॉर्टेंट। और यहां पर दोस्तों भरतनाट्यम जो है, भरतनाट्यम जो है इसका अगर ओरिजिन देखा जाए दोस्तों तो आप देखिए भरत मुनि का, भरत मुनि का दोस्तों, भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है। नोट कर लीजिए दोस्तों, भरत मुनि का नाट्य शास्त्र क्या है दोस्तों, इसका ओरिजिन है या स्रोत माना जाता है। और इसीलिए दोस्तों देखिए जो भरतनाट्यम नाम जो पड़ा है वो क्यों पड़ा है, भरतनाट्यम नाम क्यों पड़ा है, भरतनाट्यम, भरतनाट्यम, ठीक है। तो भरत यहां से ले लिया और नाट्य यहां से ले लिया, तो भरतनाट्यम दोस्तों इसका नाम हो गया। अब उम्मीद करता हूं नाम भी आपको क्लियर हो गया होगा, भरतनाट्यम ही क्यों नाम पड़ा, कोई और नाम क्यों नहीं पड़ा। समझ में आ गई बात दोस्तों, क्लियर हो गया ना दोस्तों सबको?
बताइएगा सभी दोस्त लोग, स्पष्ट हुआ कि नहीं? एक बार धमाकेदार तरीके से दोस्तों लाइक और शेयर बनता है, बहुत बढ़िया तरीके से एक बार शेयर करिए और इस सेशन को दोस्तों मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचाइए। ये यहाँ पर आपका प्रयास होना चाहिए और आप लोग ये कर सकते हैं। बहुत बढ़िया, अगर वास्तव में सेशन आपको पसंद आ रहा है तो बहुत बढ़िया तरीके से आंसर कर रहे हैं। और तमिलनाडु इसका आंसर है दोस्तों, तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। भरतनाट्यम वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, शानदार तरीके से दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट करके बताया। वेरी गुड बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौसम विभाग का उपकरण है जो एक निश्चित समय में प्रति इकाई क्षेत्र में वर्षा को मापने के लिए उपयोग की जाने वाली मापन ट्यूब से जुड़ा एक फनल के आकार का संग्राहक है? आप सभी दोस्त लोग बताएंगे। एनीमोमीटर, स्लिंग पायरोमीटर और स्टैंडर्ड रेन गेज और हाइग्रोमीटर आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे ताबड़तोड़ तरीके से और बता देंगे यहां पर राइट आंसर क्या है। जल्दी से आंसर आना चाहिए, सभी दोस्त लोग बताएंगे what is the right answer. बहुत बढ़िया तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आप सभी दोस्तों का आंसर आना शुरू हो जाना चाहिए। बताइएगा वर्षा को मापने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? वर्षा को मापने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं आपको बताना है दोस्तों। It is very very important आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। शानदार आंसर दोस्तों आपके आ रहे हैं यहाँ पर और देखना होगा यहाँ पर राइट आंसर क्या आ रहा है। यहाँ पर राकेश जी ने सी लिखा, अक्षिता जी ने गेज लिखा, राकेश जी, दीक्षा जी, आचार्यलिन जी वेरी गुड, आकाश जी, अनस जी बहुत बढ़िया, मनोजीत जी, रामानुज जी, पुष्पंजन जी, शुभी जी, सभी बच्चों ने यहाँ पर धमाकेदार तरीके से पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया है। और निधि जी, नदीम जी, तृप्ति जी, मानवेंद्र जी के भी आंसर आ गए हैं। और यहाँ पर रेन गेज आप लोग लिख रहे हैं, स्टैंडर्ड रेन गेज आंसर होगा बोल रहे हैं, ठीक है। और it is none other than the standard rain gauge. आप सभी लोगों ने यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन आंसर किया है। एक कीवर्ड आपको बता दूं, कीवर्ड टेक्निक होती है दोस्तों, एक कीवर्ड टेक्निक होती है। कीवर्ड टेक्निक ये होती है दोस्तों कि कीवर्ड को पहचान कर प्रश्न में आप सही विकल्प तक पहुंच सकते हैं। तो देख लीजिए यहां पर देखिए, मौसम विभाग का उपकरण जिससे निश्चित समय में प्रति इकाई वर्षा, प्रति इकाई दोस्तों वर्षा जो है यहां पर आपका क्या है, ये कीवर्ड है। और कीवर्ड टेक्निक के अनुसार हम वर्षा को मापने के लिए क्या कर रहे हैं, कौन सा उपकरण का उपयोग कर रहे हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो वर्षा को मापने के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, आप सबको पता है, तो वर्षा मापी का या रेन गेज का उपयोग करेंगे। तो कीवर्ड से मैच जो खा रहा है दोस्तों वो आपका क्या खा रहा है, वो रेन मैच खा रहा है। वर्षा या रेन से कौन मैच कर रहा है, तो रेन ही मैच कर रहा है। तो आंसर क्या होगा दोस्तों आपका, सी होगा कि नहीं दोस्तों? सभी दोस्त लोग बताइएगा, सी होगा ना, सी होगा कि नहीं? तो कीवर्ड टेक्निक से मैच हो रहा है कि नहीं बच्चों? समझ में आ गया लॉजिक, लॉजिक समझ में आ गया। तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं दोस्तों जो कीवर्ड टेक्निक से आपसे एग्जाम में सॉल्व हो सकते हैं। बस कंडीशन क्या है दोस्तों, दिमाग शांत होना चाहिए, बात ध्यान रखिएगा। दिमाग शांत रहेगा तो ऐसे प्रश्नों को बहुत बेहतरीन तरीके से ताबड़तोड़ आप लोग क्या करेंगे, पूरे अंक प्राप्त करेंगे सॉल्व करके। समझ में आ गई बात? बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों ने शानदार आंसर किया है, वेरी गुड बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी वन की कमी के कारण होने वाला बेरी बेरी का लक्षण नहीं है? लक्षण बेरी बेरी का नहीं है, आपको बताना है। आपके ऑप्शन है धीरे धीरे घाव का भरना, अनैच्छिक नेत्र गति, बोलने में कठिनाई और अंगों में दर्द आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करें और बता दें राइट आंसर क्या होगा। सभी लोगों ने बहुत बढ़िया आंसर किया है। एक बार सभी बच्चे जो नए हैं आप लोग सेशन को बेटा लाइक करेंगे, एक बार लिंक को कॉपी करके सभी लोग शेयर कर दीजिए और मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचाइए। ये हमारा इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाने का उद्देश्य है दोस्तों, और उनका लाभ भी होना चाहिए। क्लियर? चलिए, बहुत बढ़िया आंसर दोस्तों की तरफ से हो रहा है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से दोस्तों आप लोग आंसर कर रहे हैं। चलिए, बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आप लोग आंसर कर रहे हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे आंसर आपके आने शुरू हो गए हैं। वेरी गुड बेटा। और देख लेते हैं आंसर यहाँ पर क्या होगा। सभी बच्चे लोग बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोग के आंसर यहाँ पर आने शुरू हो गए। वेरी गुड बेटा। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा। यहाँ पर स्लोली हीलिंग वाउंड आप लोग लिख रहे हैं। वेरी गुड बेटा, ए आंसर सभी दोस्तों का आ रहा है, या तो स्लो हीलिंग वाउंड आप लोग लिख रहे हैं। वेरी गुड। मेजोरिटी ने क्या लिखा है यहाँ पर, ए आंसर किया है और बिल्कुल सही, धीरे धीरे घाव भर रहा है, ये पहचान किसकी है? विटामिन बी वन के कारण होने वाले रोग की पहचान नहीं है। बेरी बेरी का लक्षण नहीं है दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा। ये आपका लक्षण जो है बेरी बेरी का नहीं है, बाकी सभी आपका क्या है, बेरी बेरी का लक्षण है। तो राइट आंसर आपको सभी लोगों को मिल गया है। और विटामिन बी वन दोस्तों, विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम क्या है? विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम दोस्तों बताइएगा क्या है? विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम क्या है? आप लोग सभी लोगों को बताना है वैज्ञानिक नाम क्या है विटामिन बी वन का। सभी दोस्त लोग बताएंगे राइट आंसर क्या होगा। विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम, सबके आंसर आने चाहिए। बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं यहाँ पर। क्या है दोस्तों बताइएगा सभी दोस्त लोग, विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम क्या है? मैं जानना चाहता हूं, सभी दोस्तों के आंसर आने चाहिए। साइंटिफिक नेम लिखना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके और बता देना है बी वन का साइंटिफिक नेम क्या है। बहुत बढ़िया आंसर दोस्तों की तरफ से आ रहा है, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वेरी गुड। और आंसर आना शुरू हो गया दोस्तों, थायमीन आप लोग लिख रहे हैं, तो थायमीन एकदम राइट आंसर है कि कोई और राइट आंसर आ सकता है। तो यहां पर दोस्तों ज्यादातर बच्चों ने यहां पर आंसर किया है थायमीन, और thiamine is the right answer as well. Thiamine आपका एकदम राइट आंसर है। तो कभी भी विटामिन पढ़िए तो विटामिन के साइंटिफिक नेम जरूर पढ़िए, उसकी कमी से होने वाले रोग जरूर पढ़िए और विटामिन का स्रोत जरूर पढ़िए, तब आपका वो नॉलेज कंप्लीट होगा और उससे जब क्वेश्चन आएगा तो आपका गलत नहीं होगा दोस्तों। क्लियर? बहुत बढ़िया आंसर, शानदार तरीके से दोस्तों, ताबड़तोड़ तरीके से आप लोगों ने किया है। वेरी गुड बेटा, ठीक। चलिए अब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, आप लोग बी कॉम्प्लेक्स की टैबलेट खाते होंगे या सुना होगा आप लोगों ने नाम, तो बी कॉम्प्लेक्स जो है वो एट विटामिन बी के, एट बी टाइप्स के विटामिन का क्या है दोस्तों, संग्रह होता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। आठ आपके बी विटामिन होते हैं इसमें, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। क्लियर है? बहुत बढ़िया आंसर, बहुत अच्छा तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे लीजन ऑफ ऑनर पुरस्कार के ऑफिसर से सम्मानित किया गया है? सभी दोस्तों को बताना है। आशा भोसले, शमशाद बेगम, एस जानकी और लता मंगेशकर आपके ऑप्शन है। आपका समय हो गया है शुरू दोस्तों, सभी दोस्त लोग बताइए what is the right answer here. बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं, शानदार तरीके से, ताबड़तोड़ तरीके से आप लोगों के आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। बताइए दोस्तों आंसर क्या होगा। चलिए समय हो गया है शुरू दोस्तों, आंसर सबको करना है, यहां पर बता देना है राइट आंसर क्या है। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर, बेहतरीन तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं। राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर लता मंगेशकर यहाँ पर लिख रही है अक्षिता जी, वेरी गुड। मुकेश जी ने भी लता लिख दिया है और यहाँ पर शुरुआत हो गई है लता मंगेशकर के नाम से। आकाश जी, राहुल जी, पुष्पंजन जी, प्रहलाद जी, सभी दोस्तों ने यहाँ पर यही लिख दिया है और बिल्कुल सही, यहाँ पर लता मंगेशकर एकदम राइट आंसर है। और लता मंगेशकर को हम लोग दोस्तों भारत कोकिला के नाम से भी जानते हैं, भारत कोकिला के नाम से भी हम लोग जानते हैं, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। और लीजन ऑफ द ऑनर पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया। लीजन ऑफ द ऑनर पुरस्कार जो है दोस्तों क्या है, यह फ्रांस का फ्रांसीसी सर्वोच्च पुरस्कारों में से एक है दोस्तों, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये दो क्वेश्चन जो अतिरिक्त मैंने दोस्तों यहां पर आपको बताए हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन से आते हैं दोस्तों, देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक साहसिक खेल है आपको बताना है। Which of the following is an adventure sport, बताइए। स्नो हॉकी, साइकिलिंग, पैराग्लाइडिंग और पैरालंपिक आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करिए, बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से आंसर आने चाहिए, सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए, फटाफट तरीके से आंसर करिएगा। वेरी गुड बेटा। और एक बार दोस्तों क्या करना है, सेशन को लिंक को कॉपी करके शेयर करना बनता है। और जो हमारा सभी बच्चों तक पहुंचने का उद्देश्य है कि सेशन जो है मैक्सिमम बच्चों तक पहुंचे और सबका लाभ। ठीक है, शुभ्रकांति जी लिख रहे हैं कि इस साल नरेंद्र मोदी जी अवार्डी हैं। वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे। और यहाँ पर प्रियंका यादव जी जुड़ चुकी हैं, आंसर कर रही है लता होगा आंसर, वेरी गुड। अक्षिता जी ने पैराग्लाइडिंग लिखा है। आकाश जी, शुभ्रकांति जी, राहुल जी, मुकेश जी, मनोजीत जी, दीक्षा जी, राकेश जी, शोश्री जी बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। वेरी गुड बेटा, सभी लोग सुपर आंसर कर रहे हैं। और यहां पर दोस्तों देख लेते हैं राइट आंसर क्या होगा, तो paragliding is the right answer दोस्तों, याद कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है दोस्तों, इस बात को नोट कर लीजिएगा। और निश्चित रूप से आप सभी दोस्त लोग जो है ये मान के चलिए कि ये साहसिक खेल है, एडवेंचर स्पोर्ट है और बहुत ज्यादा पॉपुलर भी है। क्लियर, बढ़ते हैं दोस्तों आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में federation of Indian chamber of commerce and industry की स्थापना कब हुई थी? आप सभी दोस्तों को बताना है। Federation of Indian chamber of commerce and industry FICCI की स्थापना कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, और ये भी आपका एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ उनतालीस और उन्नीस सौ सत्ताईस आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करें और बता दें यहां पर राइट आंसर क्या हुआ।
फिक्की के संस्थापक कौन है आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स्थापना कब हुई, संस्थापक कौन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, और आप सभी लोगों को यहां पर आंसर करना चाहिए और उसका उत्तर बताना चाहिए। बहुत ही धमाकेदार तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं। शिव कुमारी जी जुड़ चुकी हैं। शिव कुमारी जी आपसे बोलूंगा, आपको पता होना चाहिए कि सेशन का टाइम बेटा आठ बजे है, सेशन का टाइम आठ बजे है। GK GS की शानदार क्लास में जुड़िए और डेली हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, आपके लिए धमाकेदार क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और अलॉन्ग विद द डिस्कशन जो आपके एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखिए। अपने सभी दोस्तों को जोड़ सकते हैं यहाँ पे सेशन में, और GK GS जिनकी कमजोर है वो उनकी स्ट्रेंथ बन जाएगी, ये मैं श्योर करता हूं। बहुत बढ़िया तरीके से पार्टिसिपेशन आपका हुआ है। उन्नीस सौ सत्ताईस आपका एकदम राइट आंसर है दोस्तों, याद रखिए। फिक्की की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। महात्मा गांधी ने कहा था कि इसकी स्थापना की जाए, संगठन की स्थापना हो जाए, तो इस कंपनी की स्थापना हुई थी जीडी बिरला और पुरुषोत्तम दास टंडन के द्वारा की गई। याद रखिएगा दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए। और अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन थे आपको बताना है। शाह आलम द्वितीय, बहादुर शाह प्रथम, अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय आपके ऑप्शन है। आप सभी दोस्त लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है दोस्तों, और आप सभी को यह आंसर करना है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुगल सम्राट कौन थे, सभी दोस्त लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जो बच्चे नए हैं मैं उनसे बोलूंगा बेटा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को, पहली बार सेशन में आए हैं तो डेली आठ बजे जुड़िएगा। आठ से नौ का स्लॉट आपसे मांग रहा हूं, केवल एक घंटा मांग रहा हूं, पैंतालीस मिनट का समय मांग रहा हूं, और GK GS आपकी किसी भी परीक्षा के लिए शानदार हो जाएगी। ताबड़तोड़ बैटिंग आप करेंगे और इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, धमाकेदार तरीके से सॉल्व करेंगे। वेरी गुड। और यहां पर बहादुर शाह द्वितीय आपके राइट आंसर है, और इनका नाम दोस्तों आपको पता है बहादुर शाह, इनका नाम बहादुर शाह दोस्तों क्या था, बहादुर शाह जफर भी था, इनका नाम बहादुर शाह जफर भी था। और याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ये क्या थे, मुगल सम्राट थे, और विद्रोह का नेतृत्व इन्होंने कहां से किया, तो दिल्ली से किया था। याद रखिएगा दिल्ली से इन्होंने विद्रोह का नेतृत्व किया, याद रखिए वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। और बख्त खान भी इनके साथ थे, बख्त खान सेनापति के रूप में क्या कर रहे थे, आगे बढ़ रहे थे। याद रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, ये वी डी सावरकर जी ने कहा है। और कानपुर से नेतृत्व किया था नाना साहब ने, ग्वालियर से किया था रानी लक्ष्मीबाई ने और तात्या टोपे ने, झांसी से किया था रानी लक्ष्मीबाई ने, लखनऊ से किया था बेगम हजरत महल ने। और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। क्लियर, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, भारतीय रेलवे की ट्रैक चौड़ाई के आधार पर माथेरान हिल रेलवे किस प्रकार का गेज है? आप सबको बताना है दोस्तों, माथेरान हिल रेलवे किस प्रकार का गेज है। Narrow gauge, medium gauge, broad gauge और स्टैंडर्ड गेज आपके ऑप्शन है। आंसर सभी लोग करेंगे दोस्तों और बताएंगे राइट आंसर क्या आ रहा है दोस्तों। सबके आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। बहुत बढ़िया तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप सभी लोग। और जिन्होंने भी, जो बच्चे अभी जुड़े हैं, सेशन को लाइक नहीं किया, एक बार बच्चों लाइक करेंगे अगर पसंद आ रहा है तो, और एक बार लिंक को कॉपी करके शेयर करेंगे।
और यह सेशन आपका एक बार सभी बच्चे लोग याद रखिए, ये रेगुलर अटेंड करेंगे तो मैक्सिमम बच्चों को ये लाभ होने करने वाला सेशन है दोस्तों, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। और राइट आंसर दोस्तों यहां पर क्या है, तो यहां पर दोस्तों नैरो गेज आपका एकदम राइट आंसर है, नोट कर लीजिए। माथेरान हिल रेलवे आपका नैरो गेज था दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में सीधे आया हुआ है। सी आंसर नहीं है दोस्तों, यहां पर आंसर ए है बच्चों, याद रखिएगा आंसर ए है, सभी लोग नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, the ancient name of coastal Odisha was. आपको बताना है कि तटीय ओडिशा का नाम क्या था दोस्तों प्राचीन भारत के समय में। तो कलिंगा, कौशाम्बी, काम, कामरूप और खंदेश आपके ऑप्शन है। आप सभी दोस्तों को बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, आंसर सबका आना शुरू हो जाना चाहिए। ओडिशा का प्राचीन नाम पूछा गया दोस्तों, ओडिशा का प्राचीन नाम पूछा गया, सब बच्चे लोग बताइए राइट आंसर क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, गलत हो गया तो परेशान नहीं होना है दोस्तों, गलत हो गया तो क्या करिए, एक नोटबुक बनाइए, यहां पे प्रश्न नोट करिए, यहां पे सही विकल्प नोट करिए। ऐसे 100, 200, 500, 1000 भी प्रश्न आप, फैक्ट आपके पास हो जाएंगे तो यकीन मान के चलिए 1000 फैक्ट आपकी नोटबुक के, इसका मतलब 5000 क्वेश्चन आपने लगा लिए। अब 5000 क्वेश्चन अगर लगा लिए तो दोस्तों ये मान के चलिए किसी भी परीक्षा में बैठेंगे तो 95% क्वेश्चन कहीं गया नहीं और सही होना ही होना है, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। और राइट आंसर यहां पर क्या है, Kalinga is the right answer. आप सबको पता होगा कलिंग नाम था, और कलिंग युद्ध दोस्तों किसने लड़ा था आप सबको पता होगा, कलिंग युद्ध जो है अशोक के द्वारा लड़ा गया था और अशोक ने कलिंगा पर विजय प्राप्त की थी। लेकिन इतना भीषण रक्तपात हुआ था कि अशोक ने क्या किया, युद्ध की नीति को त्याग के बौद्ध धर्म को अपना लिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, शानदार तरीके से आप लोग आंसर कर रहे हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, कर्नाटक राज्य में विधान परिषद के कितने सदस्य हैं आपको बताना है। How many members of legislative council are there in state of Karnataka? आपके ऑप्शन है अड़सठ, अठहत्तर, पचहत्तर और सौ आपके ऑप्शन है। आंसर सभी लोग करेंगे धमाकेदार तरीके से, शानदार तरीके से। Very very important question it is, आप सभी को बताना है यहां पर राइट आंसर क्या होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। And the answer here is, answer here is 75 दोस्तों, याद रखिएगा विधान परिषद दोस्तों कितने राज्यों में है, तो छह राज्यों में है, छह राज्यों में है दोस्तों, याद कर लीजिए, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, ठीक है, कर्नाटका, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये छह राज्य हैं जहां पर क्या है दोस्तों आपकी विधान परिषद है, बाकी जगह पर विधान परिषद नहीं है। इसको याद रखना है, नोट करना है, एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है दोस्तों। यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये आपके क्या है, छह राज्य हैं जहां पर विधान परिषद है। और विधान परिषद को भंग करने के लिए रेजोल्यूशन कौन पास कर सकता है, विधानसभा पास कर सकती है। और अगर संसद ने इसे अप्रूव कर दिया तो विधानसभा, विधान परिषद आपकी समाप्त हो जाती है। क्लियर हो गई, दिस इज द प्रोसेस, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, किस धातु के कण तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस के क्वथनांक तक गर्म करने पर द्रव अवस्था से गैस अवस्था में चले जाते हैं? आप सभी को बताना है। आपके ऑप्शन मरकरी या पारा, तांबा, पीतल और गैलियम आपके ऑप्शन है। आंसर सभी लोग करेंगे बेटा और बताएंगे सभी लोग राइट आंसर यहां पे क्या है। चलिए जल्दी से बता दीजिए, सभी बच्चे लोग बताएंगे राइट आंसर क्या है। बेहतरीन पार्टिसिपेशन गौरव जी, शिव कुमारी जी, शुभ्रकांति जी, दीक्षा जी, काजल जी, प्रहलाद जी, अनस जी, राहुल जी, वेरी गुड, आकाश जी, कार्तिक जी, बहुत बढ़िया आंसर दोस्तों सभी दोस्तों की तरफ से हो रहा है। शुभ जी, अनस जी ने भी आंसर किया है और आंसर यहां पर क्या है दोस्तों, तो mercury is the right answer. Mercury के कण तीन सौ सत्तावन डिग्री के क्वथनांक तक गर्म करने पर द्रव अवस्था से गैस अवस्था में चले जाते हैं। नोट कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनल मानसिंह एक प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना है जो किसमें माहिर है? आपको बताना है दोस्तों। भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम और ओडिसी, भरतनाट्यम और कथक और मणिपुरी और ओडिसी आपके ऑप्शन है। आंसर सभी लोग करेंगे, बताएंगे राइट आंसर क्या है। चलिए दोस्तों आप सबका आंसर आना चाहिए। सोनल मानसिंह का नाम तो आप सबने सुना होगा, सोनल मानसिंह का नाम तो सबने सुना होगा दोस्तों। ये शास्त्रीय नृत्यांगना है, किसमें माहिर है आपको बताना है। आंसर कमेंट बॉक्स में आने शुरू हो जाना चाहिए। बहुत बढ़िया आंसर आने शुरू हो गए हैं। अनस जी वेरी गुड, नदीम जी, शुभी जी, राहुल जी, मोनोजी जी, पुष्पंजन जी, अमृता जी, काजल जी, हिमांशु जी, मानवेंद्र जी, कार्तिक जी वेरी गुड, ईस्टवुड जी जुड़ चुके हैं, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया आंसर। और यहां पर भरतनाट्यम और ओडिसी में ये एक्सपर्ट हैं सोनल मानसिंह, प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध मराठी उपन्यास मृत्युंजय के लेखक कौन है आपको बताना है। मृत्युंजय के लेखक कौन है? तो भालचंद्र नेमाडे, शिवाजी सावंत, रंजीत देसाई और विष्णु खांडेकर आपके ऑप्शन है। ये भी क्वेश्चन दोस्तों आपका एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, याद रखिए। बताइएगा आंसर यहां पर क्या आ रहा है दोस्तों, सबका आंसर आना चाहिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों आपकी तरफ से और आंसर देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया पार्टिसिपेशन। और यहां पर शिवाजी सावंत नोट कर लीजिए, शिवाजी सावंत प्रसिद्ध मराठी उपन्यास मृत्युंजय के लेखक है, याद रखिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्था ने इंडिया एजिंग रिपोर्ट नामक रिपोर्ट जारी की है आपको बताना है। अब ये दोस्तों क्वेश्चन क्या है आपका current affairs का क्वेश्चन है। अब current affairs के चार क्वेश्चन है दोस्तों, आप सभी लोगों को फटाफट आंसर बताना है और सेशन में मैंने इंक्लूड किया ताकि आपको पूरा पेपर एक सॉल्व करने को मिले, ठीक है। चलिए, नीति आयोग, एनएसओ, यूएनएफपीए और वर्ल्ड बैंक। यूएनएफपीए क्या है दोस्तों? यूएन पॉपुलेशन फंड। आपको बताना है राइट आंसर यहां पर क्या है। आप सभी का समय हो गया है शुरू, फटाफट तरीके से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। और यहां पर ज्यादातर बच्चों के क्या आंसर आ रहे हैं, बी आंसर आ रहे हैं, कुछ बच्चों ने सी आंसर लिखा है और ज्यादातर ने यहां पर लेकिन बी ही लिखा है। लेकिन आपको याद रखना है किसने आंसर किया है, तो यूएनएफपीए। यूएनएफपीए याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा इंडिया एजिंग रिपोर्ट जारी की गई है। Very very important.
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्रालय ने smart cities mission Bharat SDG का स्थानीयकरण रिपोर्ट तैयार की है? आपको बताना है, बताइए सभी लोग। Ministry of finance, ministry of housing and urban affair, ministry of MSME और ministry of commerce and industry आपके ऑप्शन है। आंसर सभी दोस्त लोग करेंगे और बताएंगे कि smart cities mission India localising SDG report किसने जारी की है। सभी लोग देखिए यहां पर दोस्तों एक कीवर्ड है आपका, कीवर्ड क्या है दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे कीवर्ड आपका सिटी है और यहाँ पर दोस्तों सिटी कीवर्ड के, के हिसाब से आप सब लोग यहाँ पे अर्बन को, अर्बन क्या होता है दोस्तों, अर्बन भी आपका शहरी इलाका होता है, ठीक है, अर्बन इलाका, शहरी इलाका, ये भी आपका सिटी मतलब भी शहर, इसका मतलब भी शहर, तो दोनों को लिंक कर दीजिए तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका B is the right answer. ठीक, बी क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वावलंबन 2.0 किस संस्थान का स्वदेशीकरण रोड मैप है, आपको बताना है। आईआरडीआई, डीएआई, इंडियन नेवी, नीति आयोग और आरबीआई आपके ऑप्शन है। स्वावलंबन 2.0 किस संस्थान का स्वदेशीकरण रोड मैप है, आप सभी दोस्तों को बताना है। आंसर क्या होगा, आप सबके आंसर आने शुरू हो जाने चाहिए। तो देख लेते हैं दोस्तों आंसर क्या है यहाँ पर, स्वदेश स्वावलंबन 2.0, याद रखिए ये वेरी इंपॉर्टेंट, इंडियन नेवी का दोस्तों क्या है, इंडियनाइजेशन का रोड मैप है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है। क्लियर, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्थान ने नूर 3 इमेजिंग उपग्रह को कक्षा में लॉन्च किया, आप सबको बताना है यहाँ पर। इजराइल, यूएई, ईरान और नॉर्थ कोरिया आपके ऑप्शन है। सभी दोस्त लोग बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, सबके आंसर आने शुरू हो जाना चाहिए। नूर 3 इमेजिंग उपग्रह को कक्षा में लॉन्च किया, किसने लॉन्च किया आप सब लोग बताइए, जल्दी से बताना है। और यहां पर दोस्तों आपका राइट आंसर है ईरान। ईरान ने नूर 3 इमेजिंग उपग्रह को कक्षा में लॉन्च किया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। क्लियर, चलिए बहुत बढ़िया, सुपर पार्टिसिपेशन दोस्तों आज के सेशन में आपका रहा है, ताबड़तोड़ बैटिंग आप लोगों ने की है और पूरे 25 क्वेश्चन में डिस्कशन हम लोगों ने सॉल्व किए। सरबजोत सिंह, अर्जुन सिंह चीमा और शिवा नरवाल जो खबरों में दिखे वो कौन सा खेल खेलते हैं? बॉक्सिंग, रेसलिंग, शूटिंग और बैडमिंटन आपके ऑप्शन है। ये होमवर्क क्वेश्चन है दोस्तों, इसका आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में बताइएगा और इससे हम डिस्कस करेंगे दोस्तों कल। कितने बजे जुड़ना है दोस्तों? तो 8 बजे जुड़ना है। ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग धमाकेदार तरीके से एक नया सेशन लेकर आएंगे कल शाम को 8 बजे, जरूर जुड़िए। सेशन अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं कब? कल मिलेंगे दोस्तों 8 बजे, जुड़ना नहीं भूलिए और सभी दोस्तों को लेकर आइए। Thank you very much, best of luck.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.